And here we go, this is CA Rishabh Rohra आपको मीठी मीठी गोली खिलाने आया है। सर आज का टॉपिक क्या है? Simplify bank reconciliation statement with one simple trick. Sir आज की तारीख में हमको BRS में दिक्कत जाती है, कभी ओवरड्राफ्ट रहता है, कभी पासबुक है, हमको balance as per cash book बहुत अच्छे से आता है, हमको वहां त्रास, हमको स्ट्रेस नहीं आता है, बट उसके बाद आई से कुछ तो भी चीजें करता है और हमारा दिमाग खराब हो जाता है। चलो ठीक है राजा, 10 मिनट का capsule है, बट हम ध्यान रखेंगे कि 10 मिनट के अंदर हो जाए, और अगर नहीं हुआ तो माफी दे देना, ठीक है राजा? यस, चलो what is BRS? Sir BRS का सिंपल चीज है, यहां पे मैं हूं ऋषभ सेठ, और ऋषभ सेठ के बैंक अकाउंट है एचडीएफसी बैंक में। अब ऋषभ सेठ के हिसाब से उनके एचडीएफसी बैंक में 1 लाख रुपए पड़े हैं, बट एचडीएफसी बैंक बोलती है नहीं सेठ जी आपके बैंक अकाउंट में 99,000 पड़े। अब मेरे को बताओ सही कौन? हमेशा याद रखना बैंक सही। जिंदगी में एक चीज बता रहा हूं, जब भी आप शादी करो, अगर आप मेल हो तो हमेशा याद रखना कौन सही, हमेशा आपकी वाइफ। गलत हो या सही, सही कौन, हमेशा आपकी वाइफ। तो भाई HDFC will always be correct, तो बैंक हमेशा करेक्ट रहेगा। याद है, क्लियर है? अब डिफरेंस है, यस सर, आपके हिसाब से 1 लाख है, बट बैंक के हिसाब से कितना है? 99,000। क्या इन दोनों के बीच में डिफरेंस है? जी सर, 1,000 रुपए का डिफरेंस है। कितने का डिफरेंस है? 1,000 रुपए का। अब ये डिफरेंस फाइंड आउट करने के लिए मैं एक स्टेटमेंट बनाऊंगा। मैं क्या बनाऊंगा? एक स्टेटमेंट, और उस स्टेटमेंट को नाम क्या दूंगा? Bank reconciliation statement. अब सर ये 1000 का जो डिफरेंस आया उसके रीजन क्या क्या हो सकते हैं? बेटा प्राइमरली आपको 4 रीजन मिलेंगे। Cheque deposited but not cleared. Cheque deposit तो कर दिया बट अभी तक क्लियर हुआ नहीं। जैसे ही, जैसे ही मैंने चेक डिपॉजिट किया बैंक में, मेरे को लगा मेरा बैंक का बैलेंस बढ़ गया, बट एक्चुअल में बढ़ा क्या? नहीं सर, तो ये एरर हो गया, मतलब एरर नहीं बोल सकते, डिफरेंस आ गया, यस सर। दूसरा, cheque issued but not yet presented. Sir मैंने किसी को चेक दिया, मैंने को समझ, मेरे को लगा कि वो बैंक जाएगा और पैसा निकाल लेगा, बट जैसे ही मैंने चेक दिया मैंने माना मेरा बैलेंस कम हो जाएगा। क्या रियलिटी में कम हुआ क्या नहीं? क्या वापस डिफरेंस आ गया? यस। तीसरा, amount directly deposited. Sir bank में कोई अमाउंट डायरेक्टली डिपॉजिट हो गया और मुझे उस चीज का एसएमएस भी नहीं आया, amount directly deducted. Sir bank से कुछ पैसा कट गया, एसएमएस चार्जेस, बैंक चार्जेस, जिसका एसएमएस मुझे आया नहीं। Fifth, Error by us. Sir हमने कुछ एरर कर दिया रिकॉर्डिंग में, या एरर बाय बैंक, बैंक ने कुछ एरर कर दिया है। ये छह रीजन है जिसकी वजह से डिफरेंस आता है। ठीक है राजा, यस। हमेशा सही कौन रहेगा? बैंक। दिमाग में डाल लो, हमेशा सही कौन रहती है? वाइफ। तो हमेशा सही कौन रहेगा? बैंक। आगे बढ़ते हैं सर, अब बात को समझो, ठीक है राजा। अगर मैं एरर बाय अस और एरर बाय बैंक को दो मिनट हटा दूँ, ठीक है, यस सर, इसको दो मिनट के आप इग्नोर करो। सर इनका चारों का ट्रीटमेंट क्या होता है? इनका चारों का ट्रीटमेंट क्या होता है सर? नेक्स्ट पेज में बता दीजिए प्लीज। बिल्कुल बता दीजिए राजा, ठीक है, यस सर। अरे और जब टाइम की कमी हो ना तभी ऐसे ग्लिचेस होते हैं, कोई बात नहीं, दस मिनट का टारगेट है, हम पूरा करके रहेंगे दस मिनट के अंदर, कोई बात नहीं। पांच मिनट ही हुआ अभी तक, पांच मिनट अभी मेरे पास बाकी है, I won't lose my hope. चल हम्म, पहला सर, अगर balance as per cash book की बात की जाए, balance as per cash book की बात की जाए, it's very simple, balance as per cash book, cash book मतलब मेरी बुक्स, कैश बुक मतलब मेरी बुक्स के हिसाब से बैलेंस कितना है, ठीक है। और एंड में आएगा balance as per passbook, balance as per passbook. Passbook मतलब एचडीएफसी बैंक के हिसाब से कितना बैलेंस है, एचडीएफसी बैंक के हिसाब से कितना बैलेंस है। मेरे हिसाब से एक लाख रुपए है, एचडीएफसी बैंक के हिसाब से नाइंटी नाइन थाउजेंड है, ठीक है राजा। अब अपने पास डिफरेंस है एक हजार रुपए का, यस सर। अब डिफरेंस के प्राइमरली चार रीजन है, मैंने आपको छह लिखा है, बट नॉर्मली आपको चार रीजन तो दिखेंगे, दो ऐड है और दो लेस है। अब ऐड और लेस को मैं लिख रहा हूं प्लस और माइनस, मैं क्या लिख रहा हूं, प्लस और माइनस, दो प्लस है और दो माइनस है, ठीक है, यस सर। प्लस क्या है सर, मैंने चेक इशू कर दिया, मैंने माना मेरा बैलेंस कम हुआ, क्या एक्चुअल में कम हुआ क्या? नहीं। तो पहला है आपका cheque issued but not presented. Sir दूसरा प्लस का क्या है, Amount directly deposited. Sir bank में अमाउंट डायरेक्टली डिपॉजिट हो गया, ठीक है। अब माइनस में मैंने माना जैसे ही मैंने चेक डिपॉजिट किया मेरे बैंक अकाउंट में बैलेंस आ गया, बट रियलिटी में क्लियर हुआ क्या? नहीं सर, बट नॉट क्लियर्ड। और last but not the least, amount directly deducted.
ठीक है सर, हमको समझ गया। अब इन सब का नेट इफेक्ट शुड कम 1000 नेगेटिव, क्योंकि 1 लाख पॉजिटिव में से 1000 माइनस करेंगे तो आंसर विल बी 99,000। यहां तक सबको सॉर्टेड है? यस सर। अब बैलेंस कितने टाइप के रहते हैं राजा? Balance as per cash book रहता। कैश बुक मतलब मेरे हिसाब से कितना बैलेंस है मेरे अकाउंट में, और बैलेंस एज पर पासबुक मतलब बैंक अकाउंट क्या बोल रहा है, बैंक एचडीएफसी बैंक क्या बोल रहा है। यहां पे मैं हूं ऋषभ सेठ और यहां पे है एचडीएफसी, ठीक है। एचडीएफसी बैंक बोल रहा है 99,000, that is meant by balance as per passbook, ठीक है। और मैं बोल रहा हूं 1 lakh, that is meant by balance as per cash book. अब कैश बुक के अंदर भी दो आता है, एक रहता है फेवरेबल और एक रहता है अनफेवरेबल। फेवरेबल और unfavourable. Unfavourable is also known as overdraft, unfavourable also known as overdraft, ठीक है। उसके अलावा फेवरेबल मतलब डेबिट होता है, अनफेवरेबल मतलब होता है क्रेडिट। फेवरेबल मतलब होता है पॉजिटिव फिगर और अनफेवरेबल मतलब होता है नेगेटिव, ठीक है राजा? यस, यहां तक क्लियर है, ठीक है। यस, पासबुक में भी सेम है, एक फेवरेबल है और एक अनफेवरेबल है, ठीक है। यस, फेवरेबल मींस अगर मेरे लिए डेबिट फेवरेबल है तो बैंक के लिए क्रेडिट फेवरेबल है, और क्रेडिट मतलब होता है positive. When it's balance as per passbook, credit means positive, ठीक है। And if I talk about unfavourable, bank के लिए अनफेवरेबल होता है डेबिट, दैट इज नेगेटिव। अनफेवरेबल का दूसरा नाम क्या है? ओवरड्राफ्ट। अनफेवरेबल का दूसरा नाम क्या है? ओवरड्राफ्ट। अगर ओवरड्राफ्ट एज पर पासबुक है, it's a debit balance, negative. Overdraft as per cash book है, it's a negative balance but credit. इसका ओवरड्राफ्ट क्रेडिट, पासबुक का ओवरड्राफ्ट डेबिट। इसका फेवरेबल नॉर्मल डेबिट और बैंक का फेवरेबल और नॉर्मल क्या हो जाएगा? क्रेडिट। अब आईसीआई क्या करता है, ध्यान दो, मेरे पास एक क्वेश्चन है, एवरीवन कंसंट्रेट। यहां पे मेरा एंडो तैयार है। यहां के लिखा है bank overdraft as per cash book, as per cash book overdraft. Overdraft मतलब कैश बुक में, सर कैश बुक में नॉर्मल रहता है डेबिट, बट अगर ओवरड्राफ्ट बोला तो ये हो जाएगा credit, that is negative. Yes, that is negative. Ji sir. अब जैसे ही यहां पे नेगेटिव आपने देखा, आप देखते हो यहां पे तो इसने नेगेटिव किया ही नहीं। यस, यहां पे तो इसने नेगेटिव किया नहीं, इसने उसको पॉजिटिव लिखा है। आईसीआई ने 6340 को नेगेटिव लिखना चाहिए, बट उसने उसको क्या लिखा है? पॉजिटिव। अ बिग थिंग, मेरे को नहीं समझ रहा, मैं तो परेशान हो गया। बट अगर आप ऑब्जर्व करोगे बेटा एक चीज, यहां पे मैं एक चीज आपको दिखाना चाहता हूं, solution bank charges. Bank charges से मेरा बैंक का बैलेंस कम होता है, हाँ मेरा बैंक का बैलेंस कम होता है, ठीक है। बट आईसीआई ने क्या किया देखो सर, बैंक का बैलेंस कम हुआ तो आपको भी कम करना चाहिए टेक्निकली, हाँ, बट आईसीआई ने क्या किया, ऐड। ऐड इसलिए बिकॉज आईसीआई ने इस पॉजिटिव को इस नेगेटिव को लिख दिया है पॉजिटिव। आईसीएआई ने इस नेगेटिव को क्या लिख दिया है? पॉजिटिव। तो अब हर नेगेटिव चीज को उसे क्या लिखना पड़ेगा? पॉजिटिव। और हर पॉजिटिव चीज को उसे क्या लिखना पड़ेगा? Negative. They have to reverse the balance. ठीक है, नेगेटिव को क्या लिखना पड़ेगा? एड, दैट इज पॉजिटिव, और पॉजिटिव को क्या लिखना पड़ेगा? लेस। अब आईसीएआई ने ये किया, अब मेरे को इससे कंफ्यूजन का लेवल बढ़ता है। मैं क्या करता हूं, सिंपल, मैं बोलता हूं भाड़ में गया जनता, अपने को क्या बनता। सीधा बात है, ओवरड्राफ्ट नेगेटिव है, change your method from add less से प्लस माइनस। सर नेगेटिव है, ठीक है, ये देखो मैंने माइनस साइन डाल दिया। ठीक है, अब सर बैंक चार्जेस माइनस होने चाहिए, बिल्कुल राजा, क्या बैंक चार्जेस माइनस होने चाहिए? यस सर, कहा गया आपके बैंक चार्जेस, ये देखो ये माइनस तरफ आ गए इज्जतदारी से, मतलब आप जो करते आए हो, बैंक का बैलेंस कम हो गया मुझे भी कम करना चाहिए, बैंक का बैलेंस बढ़ गया मुझे बढ़ना चाहिए, और ये करते वक्त आपने इग्नोर करना चाहिए ओवरड्राफ्ट है या नहीं। ओवरड्राफ्ट है तो मैं माइनस साइड लिख दूंगा, ओवरड्राफ्ट नहीं है तो मैं प्लस साइड लिख दूंगा, बात खत्म। मेरा सोचने का प्रोसेस चेंज नहीं होगा। अगर बैंक से पैसा कट गया तो मैं भी पैसा कम कर दूंगा, बैंक में पैसा आ गया तो मैं भी पैसा बढ़ा दूंगा। ठीक है, एक और एग्जांपल लेते हैं, interest collected and credited by the bank but not in passbook. ठीक है, देख लो बेटा, ये आपका कहां पे आ रहा, यहां पे कोई साइन ही नहीं है, यहां कुछ फिगर्स मिस हो गए, ठीक है, जो भी है, क्लियर। तो it's very basic thing in life, आपको प्लस माइनस मेथड पे शिफ्ट होना है। आईसीएआई यहां पे साइंस का उल्टा पुल्टी करता है, अपन साइंस का उल्टा पुल्टी नहीं करेंगे। Plus will go in plus and minus will go in minus. और एक चीज और ध्यान देखो राजा, इसमें एवरीवन कॉन्सेंट्रेट। अब in the given question overdraft है, ओवरड्राफ्ट माइनस रहता है, बट अगर आप देखोगे आखिर में ये माइनस साइन लिखा हुआ है, बट यहां पे फेवरेबल लिखा हुआ है। अब चीज ध्यान दो, अगर आपने चालू किया है, यहां पे प्लस माइनस लिख देता हूं, प्लस माइनस, यहां पे आपने लिखा balance as per cash book, positive balance है, यस। तो बेटा balance as per passbook should come on the opposite side. ऐसे ही होता था ना, अरे यार मैं बचपन में क्या करता था, ये मेरा कैश अकाउंट है, बैलेंस कैरीड डाउन यहां पे लिखता था और बैलेंस ब्रॉट डाउन यहां पे लिखता था, sorry brought down and carried down ऐसे लिखता था, है ना, यस। क्या अपोजिट में चलता था? यस। तो this was positive, henceforth cash का बैलेंस पॉजिटिव माना जाता था। अब यहां पे भी आपका अपोजिट चलना चाहिए, ठीक है। अगर ये बैलेंस एज पर पासबुक है वो भी पॉजिटिव है, वो भी उस तरफ चलना चाहिए, ठीक है। बट अगर ये चीज ऐसे हो जाए plus minus balance as per cash book, यहां पे पॉजिटिव है प्लस, और यहीं पे मैं लिख दूं बैलेंस एज पर पासबुक, अगर मैं माइनस साइन लिखता हूं तो इट्स फेवरेबल, मैं माइनस साइड की तरफ लिखता हूं तो फेवरेबल कहलाएगा, बट अगर मैं सेम साइड लिख दूंगा तो वो हो गया बेटा ओवरड्राफ्ट। वो क्या हो गया? ओवरड्राफ्ट। यस, वो क्या हो गया? पासबुक में ओवरड्राफ्ट। अपोजिट साइड है तो फेवरेबल, सेम साइड है तो वो अनफेवरेबल हो गया। ठीक है राजा, yes. In the given question ये अनफेवरेबल है, ये अनफेवरेबल है, सेम साइड हो गया तो ये क्या बन जाएगा? फेवरेबल। अपोजिट हो जाता ना। अगर ये सेम चीज यहां पे रहती थी क्रेडिट प्लस साइड में, अब ये माइनस साइन में है, प्लस साइन में रहती थी तो कंटिन्यू क्या होता था? एज अनफेवरेबल, बट वो सेम साइड में आ गया तो it becomes opposite. Unfavourable will become favourable on the same side, unfavourable will remain unfavourable on the opposite side. I repeat, unfavourable will become favourable on same side, but unfavourable will become favourable on opposite side. Reverse, favourable will remain favorable on opposite side, but favorable on the same side will become unfavorable. ठीक है राजा? Yes, that's all for the day guys. See you, bye, take care. This is Rishabh Arora signing off.